ये आकाशवाणी है। अब आप हरि संधू से समाचार सुनिए। संसद का शीतकालीन सत्र आज शुरू हो रहा है। प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने संसद के सुचारू कामकाज के लिए सभी राजनीतिक दलों से सहयोग की अपील की है। संवाददाताओं से बातचीत में उन्होंने कहा कि यूपीए सरकार संसद में किसी भी मुद्दे पर चर्चा के लिए तैयार है। सदन में अपने साथियों से सहयोग की अपेक्षा करते हुए डॉक्टर सिंह ने कहा कि शीतकालीन सत्र के दौरान संसद के समक्ष विधायी कामकाज का महत्वपूर्ण एजेंडा है। उन्होंने कहा कि युवाओं को लाभकारी रोजगार दिलाने के लिए बड़े पैमाने पर रोजगार के नए अवसर उपलब्ध कराने होंगे। प्रधानमंत्री ने कहा कि आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए हमें बुनियादी ढांचा क्षेत्र और स्वास्थ्य तथा शिक्षा जैसे सामाजिक क्षेत्रों में निवेश बढ़ाने की जरूरत है। लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार ने कल शाम सभी पार्टियों के नेताओं के साथ बैठक के बाद संवाददाताओं को बताया कि सभी नेताओं ने उन्हें सहयोग का आश्वासन दिया है। तृणमूल कांग्रेस आज यूपीए सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाएगी। पार्टी सूत्रों ने बताया कि ये प्रस्ताव सत्र के पहले दिन ही सदन के पटल पर रखा जाएगा। राजस्थान में चुरू जिले में आज एक सड़क दुर्घटना में तेरह लोगों की मौत हो गई और उनतालीस घायल हो गए। दुर्घटना किशनगढ़ हनुमानगढ़ मार्ग पर सरदार शहर के पास हुई। हादसा एक निजी बस और ट्रक के टकरा जाने से हुआ। बत्तीस घायलों को सरदार शहर के अस्पताल में और गंभीर रूप से घायल सात लोगों को बीकानेर और सीकर भेजा गया है। वित्त मंत्रालय ने किसी कंपनी में जीवन बीमा निगम के निवेश की सीमा उसकी चुकता पूंजी के 10 प्रतिशत से बढ़ाकर 30 प्रतिशत कर दी है। नई दिल्ली में संवाददाताओं से बातचीत में वित्तीय सेवाओं के सचिव डी के मित्तल ने कहा कि जीवन बीमा निगम अब किसी कंपनी की चुकता पूंजी के 30 प्रतिशत तक उसमें निवेश कर सकता है। उन्होंने कहा कि इस आशय की अधिसूचना जारी कर दी गई है। उच्चतम न्यायालय ने एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा है कि आजीवन कारावास का मतलब अभियुक्त की जीवन भर की कैद है। ये केवल चौदह या बीस साल तक ही सीमित नहीं है। उच्चतम न्यायालय ने किसी विशेष अवसर पर विभिन्न सरकारों द्वारा अभियुक्तों की सामूहिक रिहाई की परंपरा को भी खत्म कर दिया और कहा कि इस तरह की रिहाई के लिए हरेक मामले की छानबीन की जरूरत है। दिल्ली सरकार ने राष्ट्रीय राजधानी में स्थित विभिन्न श्रेणी की कॉलोनियों की वर्तमान सर्कल दरों में 22 प्रतिशत से 200 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी का फैसला किया है। मुख्यमंत्री शीला दीक्षित की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की बैठक में इस आशय का निर्णय लिया गया। संशोधित दरों के अनुसार ए श्रेणी की कॉलोनियों की नई सर्कल दर छह लाख पैंतालीस हजार रुपए प्रति वर्ग मीटर तय की गई है। पहले यह दर दो लाख पंद्रह हजार रुपए प्रति वर्ग मीटर थी। श्रेणी बी की कॉलोनियों की वर्तमान दर करीब एक लाख छत्तीस रुपए प्रति वर्ग मीटर से बढ़ाकर करीब दो लाख चार हजार रुपए प्रति वर्ग मीटर कर दी गई है। श्रेणी सी के तहत आने वाली कॉलोनियों की नई दर मौजूदा एक लाख नौ हजार रुपए प्रति वर्ग मीटर से बढ़ाकर एक लाख तैंतीस हजार प्रति वर्ग मीटर तय की गई है। दूसरी ओर डी श्रेणी की कॉलोनियों की नई सर्कल दर सतासी हजार रुपए के स्थान पर करीब एक लाख छह हजार रुपए प्रति वर्ग मीटर कर दी गई है। इसी तरह ई, एफ, जी और एच वर्ग में आने वाली कॉलोनियों के सर्कल रेट भी बढ़ा दिए गए हैं।
उत्तर प्रदेश में उद्योगों ने बिजली की दरों में कथित वृद्धि के विरोध में आज एक दिन का बंद रखा है। हमारे लखनऊ संवाददाता ने सरकारी सूत्रों के हवाले से खबर दी है कि इस बंद से सरकारी खजाने को लगभग पांच अरब रुपए का नुकसान होने की संभावना है। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान और प्रसिद्ध सलामी बल्लेबाज सुनील गावस्कर को कल मुंबई में एक समारोह में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के प्रतिष्ठित colonel C K Naidu life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस पुरस्कार में एक ट्रॉफी, प्रशस्ति पत्र और 25 लाख रुपए का चेक दिया जाता है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।